नमस्कार दोस्तों। दोस्तों यहाँ पर सेवेंथ अप्रैल 2020 को national board for wild life ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिसीजन लिया और ये कहा कि assam में जो wildlife sanctuary है जिसका नाम है dehing patkai, वहाँ पर वो परमिशन देते हैं फॉर माइनिंग ऑफ कोल। तो यहाँ पर Coal Minining के लिए परमिशन दे दी गई, लेकिन सेवेंथ अप्रैल को आपको याद होगा कि पूरा देश यहाँ पर जो कोरोना वायरस है, लॉकडाउन है, उसके अंदर व्यस्त था, तो उस समय कोई बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट नहीं हुआ। लेकिन रिसेंटली यहाँ पर लॉकडाउन की वजह से बहुत सारे ऑनलाइन प्रोटेस्ट देखने को मिल रहे हैं। कई सारे स्टूडेंट्स के द्वारा कैंपेन चलाया जा रहा है कि ये जो Coal Minining की परमिशन दी गई है dehing patkai में, ये सही नहीं होगा वहाँ की बायोडाइवर्सिटी के लिए। तो ये पूरा मामला क्या है, काफ़ी कुछ जानने को है इस वीडियो में। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। ध्यान रखिएगा इसमें 25,000 से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स हैं, यही वाला चैनल ज्वाइन करिएगा। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है, StudyIQ लाया है आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो जैसा कि आप न्यूज़ में देख सकते हो, online campaign urges centre to reverse course on coal mining in Assam's Dehing Patkai. तो आपको पहले पता होना चाहिए जो dehing patkai है वो assam में आता है और यहाँ पर ऑनलाइन कैंपेन चलाए जा रहे हैं ताकि सेंटर के द्वारा जो डिसीजन लिया गया है उसको वापस लिया जाए। इस समय मैं आपको बता दूं पूरे देश के अंदर करीब 543 wildlife sanctuaries हैं, इसमें से 18 wildlife sanctuaries आपको assam में दिखेगा और 13 नंबर वाला आप देख रहे हो ये 2004 में फॉर्म किया गया था, इसका नाम है dehing patkai wildlife sanctuary. अब आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो पूरा लोकेशन है इसकी, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो जैसा कि आप भारत के ईस्टर्न साइड में चलते जाएंगे, यहाँ पर जैसे कि जूम इन कर रहा हूं मैं, तो यहाँ पर आपको जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिवर है ब्रह्मपुत्रा रिवर, वो आपको देखने को मिल रहा होगा। और थोड़ा जूम करिए तो जो dehing patkai का पूरा रीजन है, ये ग्रीन पैच आपको यहाँ पर दिख रहा है। ये जो dehing patkai है ये assam और अरुणाचल प्रदेश के बॉर्डर पर आती है, लेकिन इसका जो रीजन है, जो स्टेट अगर आपसे पूछा जाए तो ध्यान रखिएगा assam ही बोलना है। और इसमें से भी एक इंपॉर्टेंट रिवर पास होती है जिसका नाम है डिहिंग रिवर, और ये बेसिकली जाके मिल जाती है ब्रह्मपुत्रा रिवर में। तो डिहिंग रिवर भी ब्रह्मपुत्रा की ट्रिब्यूटरी है। dehing patkai याद रखिएगा ये सिर्फ wildlife sanctuary नहीं, यहाँ पर बहुत सारे एलिफेंट भी पाए जाते हैं, इसकी वजह से यहाँ पर इसको एलिफेंट रिजर्व का भी दर्जा दिया गया है। अब dehing patkai जो पूरा रीजन है ये 575 स्क्वायर किलोमीटर में बसा हुआ है और 575 स्क्वायर किलोमीटर में करीब 111 स्क्वायर किलोमीटर, इनफैक्ट ये हेक्टेयर कहना सही होगा, जो 111 हेक्टेयर्स है इस पूरे रीजन का, इसको कहा जाता है सलेकी। अब ये सलेकी जो रीजन है dehing patkai में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर जो Coal Minining की परमिशन दी गई है ये पूरे dehing patkai में नहीं दी गई है। यहाँ पर इसके अंदर ये जो रीजन है 111 हेक्टेयर का सलेकी, इसके अंदर यहाँ पर Coal Minining की परमिशन दी गई है। अब ये जो पूरा आपका एलिफेंट रिजर्व है dehing patkai, इसको largest rain forest of India भी कहा जाता है। इनफैक्ट इसको amazon of the east के नाम से भी हमारे देश में बुलाते हैं। अब ये amazon of the east क्यों कहा जाता है, इसको इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि इसकी जो बायोडाइवर्सिटी है, इसमें जो फौना है, फ्लोरा है, वो बहुत ज़्यादा रिच है, यूनिक है अपने आप में। जब मैं अमेजॉन रेन फॉरेस्ट की बात करता हूं तो रेन फॉरेस्ट आपको पता है कि बहुत ज़्यादा बारिश होती है, काफ़ी ज़्यादा घनत्व के यहाँ पर जो पेड़ हैं, पौधे हैं, फॉरेस्ट है, वो पाया जाता है। जैसा कि आप ये मैप देख सकते हो, साउथ अमेरिका का मैप है, कौन-कौन से कंट्रीज से में ये बसा हुआ है अमेजॉन रेन फॉरेस्ट, ये आप देख सकते हो। मेरा आपके लिए क्वेश्चन है, आप मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में कि साउथ अमेरिका में एक नेविगेबल रिवर है, नेविगेबल रिवर नहीं लेक है बेसिकली, तो कौन से दो देश के बाउंड्री पर ये लेक बसा हुआ है? अगर आप इस मैप को अच्छे से ध्यान से देखोगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। तो जैसा कि मैं आपसे बता रहा था, जो dehing patkai है ये बहुत ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी रिच पूरा रीजन है। यहाँ पर कई तरह के एनिमल आपको स्पीसीज देखने को मिलेंगे। इसमें बहुत सारे नाम मैंने लिखे हुए हैं, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो एक बार आप इसको गो थ्रू कर सकते हैं। इसके साथ साथ करीब 293 अलग प्रकार के जो बर्ड्स की स्पीसीज हैं वो आपको देखने को मिलेंगी। इनके भी कुछ नाम यहाँ पर इंपॉर्टेंट लिख दिया है मैंने। और कई सारे आपको कॉमन रेप्टाइल्स जो हैं वो फाउंड होते हैं, जैसे पाइथन हो गया, किंग कोबरा हो गया। इसी के साथ साथ 30 डिफरेंट प्रजातियां जो हैं बटरफ्लाई की वो भी पाई जाती हैं। जो ऑर्चिड्स हैं, फौना है, बेसिक फ्लोरा है बेसिकली, वो भी कई तरह के पाए जाते हैं। तो दोनों के मामले में ये काफ़ी ज़्यादा रिच रीजन है। लेकिन अभी हम करंट इशू पर आते हैं। करंट इशू ये है कि जो national board for wild life है, सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि जो एन बी डब्ल्यू एल है ये है क्या। अब ये जो पूरी बोर्ड है इसको बनाया गया था वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंदर। तो सबसे पहली बात, ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। अगर आपके exam में आता है क्या ये एग्जीक्यूटिव है, जी नहीं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बॉडी है और ये एडवाइजरी नेचर है। मतलब इस बोर्ड के द्वारा जो भी डिसीजन लिया जाता है वो गवर्नमेंट को रिकमेंड किया जाता है, एडवाइजरी नेचर होता है, कंपल्सरी नहीं है, ध्यान रखना है। लेकिन एक बहुत बड़ा कैवियट है इसके अंदर, आपको पता होना चाहिए national board for wild life के जो चेयरमैन हैं, इसको चेयर किया जाता है by prime minister of India. तो ऑब्वियस सी बात है, आप सोच के देखिए, अगर प्राइम मिनिस्टर इस बोर्ड को चेयर कर रहे हैं तो क्या इसकी रिकमेंडेशन जस्ट एडवाइजरी रहेगी? नहीं रहेगी। ऑब्वियस सी बात है, इसके ज़्यादातर जो डिसीजन है वो माने जाएंगे सरकार के द्वारा, क्योंकि खुद प्राइम मिनिस्टर इसको चेयर कर रहे हैं। ऑल्दो ऑल्दो ये एडवाइजरी इन नेचर है एज पर दी एक्ट। और इसके जो वाइस चेयरमैन होते हैं वो होते हैं आपके हमारे देश के जो मिनिस्टर ऑफ फॉरेस्ट हैं। और जो पूरा बोर्ड है इसमें टोटल 47 मेंबर्स होते हैं, इसको भी आपको ध्यान रखना है। इसका जो मेन काम है वो ये है कि हमारे देश के अंदर जो कंजर्वेशन है और डेवलपमेंट है फॉरेस्ट का, वाइल्ड लाइफ का, उसको प्रमोट करना। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ ध्यान रखिएगा, जितने भी हमारे देश में वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं या फिर नेशनल पार्क है, अगर किसी भी राज्य को उसकी बाउंड्री, उसकी टेरिटरी चेंज करनी है, ऑल्ट, ऑल्टर करनी है, ठीक है, तो उसका डिसीजन बिना एनबीडब्ल्यूएल के परमिशन के बिना नहीं लिया जा सकता। इसीलिए ये जो बोर्ड है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब क्या हुआ कि रिसेंटली कोल इंडिया लिमिटेड, मतलब एक तरह से ये सरकारी कंपनी है, अब ये जो डिसीजन लिया गया है ये सेवेंथ अप्रैल को, डायरेक्टली सेवेंथ अप्रैल को नहीं लिया गया। आपको समझना है कि national board for wild life ने सबसे पहले इस डिसीजन के पहले जुलाई 2019 में एक अलग से कमेटी गठित, गठित की थी। अब इस कमेटी में आप देखेंगे तो एक है आर सुकुमार, assam के wild life, chief wild life warden थे, और साथ में यहाँ पर जो लोकल रिप्रेजेंटेशन है उसको भी इस कमेटी में बैठाया गया था। अब आपको ध्यान रखना है इस कमेटी के द्वारा बहुत सारे इंपॉर्टेंट चीज़ें बोली गई थी। इन्होंने कॉशियस किया था यहाँ पर जो national board for wild life है, जब ये मीटिंग चल रही थी सेवेंथ अप्रैल को, तो उसके अंदर मिस्टर सुकुमार ने ये बोला कि ऑलरेडी इस ये जो हम 98 हेक्टेयर की बात कर रहे हैं, इसमें से जो 57 हेक्टेयर ऑलरेडी यहाँ पर उसको तोड़ा जा चुका है। मतलब कि जब हम ऑलरेडी बात कर रहे हैं कि यहाँ पर हमें परमिशन देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए, लेकिन आपको पता है हमारे देश में कई सारी इलीगल माइनिंग चलती हैं, तो ऑलरेडी यहाँ पर कई तरह की चीज़ें चल रही थी जिसकी वजह से 57 हेक्टेयर ऑलरेडी यहाँ पर टूट चुका है, ओपन हो चुका है, और अभी भी इसमें से 41 हेक्टेयर्स अभी अनब्रोकन है, इसमें अभी कोई बहुत ज़्यादा काम नहीं हुआ है। तो इसीलिए यहाँ पर आर सु, एस सुकुमार ने बोला था कि हमें कॉशियस रहना चाहिए, अदरवाइज वहाँ की जो, जो, जो आपकी बायोडाइवर्सिटी है, फ्लोरा है, फौना है, इसको बहुत बड़ी आहत पहुंच सकती है। और इसीलिए ये जो कमेटी बनाई गई थी जुलाई 2019 में, उन्होंने कहा कि जो ऑलरेडी ब्रोकन अप एरिया है इसके लिए हम माइनिंग की परमिशन दे देते हैं, लेकिन जो अनब्रोकन एरिया है करीब 41 हेक्टेयर्स का, इसमें अभी हम देखेंगे कि क्या फीजिबिलिटी है कि नहीं है। मतलब कि इसमें ट्राई किया जाएगा कि अंडर ग्राउंड माइनिंग कर सकते हैं कि नहीं। अंडरग्राउंड का मतलब ये हो गया कि जो ऊपर की चीज़ें हैं उसको हम सेव कर सके और अंडरग्राउंड के थ्रू यहाँ पर जो माइनिंग है उसको चालू किया जा सके। लेकिन फाइनली जो सेवेंथ अप्रैल का डिसीजन आया है national board for wild life का, उन्होंने पूरी तरह से परमिशन दे दी है कि हमें, हम माइनिंग कर सकते हैं यहाँ पर। और इसी को देखते हुए यहाँ पर जो Environmentalists हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, उनके द्वारा बहुत सारे ऑनलाइन प्रोटेस्ट चलाए जा रहे थे dehing patkai Elephant Reserve को लेकर कि बहुत ज़्यादा यहाँ पर परेशानी हो सकती है, फ्लोरा और फौना को आहत पहुँच सकता है। और इसी को देखते हुए आप कई सारे जो ट्विटर पर, फेसबुक पर ट्रेंड हैं वो चालू हो गया, जैसे कि save Dehing Patkai, I am Dehing Patkai, इस तरह के जो हैशटैग्स हैं इसके थ्रू यहाँ पर online campaign किया जा रहा था। अब आपको पता होगा कि जब भी कोल की माइनिंग होती है तो इसकी वजह से बहुत सारा एनवायरनमेंट को नुकसान होता है। चाहे आप ओपन माइनिंग करिए तो उसकी वजह से आप देख सकते हैं कई सारे जो डस्ट पार्टिकल्स हैं वो निकलेंगे, कई सारे आपको जो फ्यूम्स हैं वो दिखने को मिलेगा। अंडरग्राउंड अगर माइनिंग है या फिर ओपन पिट माइनिंग है उसके थ्रू भी यहाँ पर जो लैंड डिग्रेडेशन है वो होता है, जो वाटर है उसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। अगर हम कोल को ट्रांसफ़र करते हैं तो भी यहाँ पर कई सारे पोल्यूशन होते हैं, और आपको पता ही है जब कोल की भी बर्निंग होगी तो बहुत सारे एनवायरमेंट पोल्यूशन देखने को मिलेंगे। लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ध्यान ये रखना है कि ऑल्दो कई बार क्या होता है कि जब परमिशन नहीं दी जाती है तो आपने देखा होगा हर एक राज्य में कहीं ना कहीं आपको इलीगल माइनिंग होते हुए दिखेगा। तो ये जो पूरा रीजन है यहाँ पर ऑलरेडी इलीगल माइनिंग काफ़ी लंबे समय से चल रही थी और ऑलरेडी यहाँ पर जो पोल्यूशन है आसपास के एरिया में Coal Minining की वजह से, ऑयल रिफाइनरीज की वजह से, गैस ड्रिलिंग की वजह से, इसकी वजह से ऑलरेडी ये जो पूरा रीजन है बायोडाइवर्सिटी का, इसको बहुत ज़्यादा यहाँ पर अफेक्ट हो रहा था। यहाँ पर मैं जब इसके बारे में थोड़ा रिसर्च कर रहा था तो मुझे हिंदुस्तान टाइम्स का ये आप आर्टिकल देख सकते हो। यहाँ पर ये पिक्चर लाया गया और काफ़ी भयानक था। मुझे ये देखने को मिला कि यहाँ पर ऑलरेडी आप सोच के देखिए फॉरेस्ट का रीजन है। मैं श्योर नहीं हूँ इस पूरे पिक्चर को लेकर, लेकिन स्टिल हिंदुस्तान टाइम्स के द्वारा ये डाला गया है, तो इसलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ कि आप सोच के देखिए फॉरेस्ट का रीजन है, यहाँ पर जो एलिफेंट है वो आराम से एक वाइल्ड लाइफ से दूसरे वाइल्ड लाइफ जा सके, इसके लिए ये पूरा पैसेजेस बनाने की कोशिश की जा रही है। चाहे वो सेंट्रल इंडिया हो गया या फिर साउथर्न इंडिया हो गया या फिर नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में भी यहाँ पर कोशिश की जा रही है इस तरह के पैसेजेस बनाए जाएं ताकि एलिफेंट को जो प्रॉब्लम्स होता है, जैसे कि वो कई बार रोड क्रॉस कर रहे होते हैं, इस तरह की चीज़ों से उनको ना गुजरना पड़े। तो आई होप दोस्तों ये जो पूरा वीडियो था regarding dehing patkai coal mining protest जो चल रहा है, यहाँ पर आपको कुछ जानने को मिला होगा। और लास्ट में मेरा यही कहना है कि हमें अल्टीमेटली बैलेंस बना के चीज़ों को चलना होगा। सरकार कोई भी डिसीजन लेती है तो यहाँ पर जो Environmentalists हैं, एक्सपर्ट्स हैं, उनके साथ कहीं ना कहीं तालमेल करना चाहिए। और मुझे एक और यहाँ पर न्यूज़ सामने आई थी कि जो assam के assam के जो चीफ मिनिस्टर हैं सोनोवाल जी, उन्होंने जो फॉरेस्ट मिनिस्टर हैं assam के, उनको भेजा तुरंत यहाँ पर dehing patkai में, ताकि यहाँ पर बातचीत की जा सके और जो पूरा सर्वे है वो एक बार फिर से की जा सके, ताकि जो प्रोटेस्ट चल रहा है उसको यहाँ पर रोकने की कोशिश हो। तो अल्टीमेटली सरकार को भी एक बैलेंस्ड अप्रोच बना के चलना होगा। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया हो। यहाँ पर अगर आप मेरा इकोनॉमी का कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो StudyIQ ऐप पर अवेलेबल है थाउजेंड एमसीक्यू इकोनॉमी। यहाँ पर Static जो इकोनॉमी होती है वो आपको अच्छे से समझ में आने लगेगी। प्लस यहाँ पर डेली यूपीएससी एमसीक्यू कोर्स भी मेरा लॉन्च हो चुका है, StudyIQ ऐप पर आप जाकर परचेज कर सकते हैं। प्लस यहाँ पर किसी भी इंक्वायरी के लिए आप मुझसे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पर जुड़िए, यहाँ पर भी मैं डेली एक एमसीक्यू डालता हूँ, आप प्ले कर सकते हैं। यहाँ पर मेरे वीडियो की भी प्लेलिस्ट मिल जाएगी। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.